हेलो फ्रेंट्स, वेलकम डू मैं यूटूब चैनल, गैस आज की वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्टर हरी सिंग और विश्विद्यालाई सागर की, जी हाँ, एडविशन स्टार्ट हो चुके है, डिपार्टमेंट और फिजिकल एड़ुकेशन ने, नॉटिकेशन जारी क किया है, यहां से वेजलर कोर्स के लिए आपको इंट्रेस्ट एग्जाम के तुर्व एडविशन मिलने वाला है, तो वीडियो में देखेंगे कौन सा कोर्स डॉक्टर हरी सिंग और विश्विद्याले सागर से कराया जा रहा है, फ्रेंट्स नया कोर्स है, काफी कम लोगो है, हाली में डॉक्टर हरी सिंग और विश्विद्याले सागर मधिप्रदेश से रिलीज हुआ है, डिपार्टमेंट ओफ फिजिकल एजुकेशन एडविशन नोटिफिकेशन जारी किया गया है, आप देखेंगे, एप्लिकेशन और इन्वाइट फॉर एडविशन इन्ट से लिए एडविशन यहां पर हो रहे हैं, यहां पर दिया हुआ है, इस वेबसाइट से आप फॉर्म भर सकते हैं, वेबसाइट आप देख सकते हैं, डि एच एज जी एश यू, एडी एम डॉट समर्स.डॉट एडी यू डॉट इन, आपको 30 जून दोहजार चॉविश से पहले, फॉर्म यहां पर फिलब करना है, देटेल एडविशन ब्रॉसर इस एवलिवल और यूनिवस्टी वेबसाइट, यह डॉक्टर हरी सिंग और सेंटल यूनिवस्टी का ओफिशल वेबसाइट है, यहां पर आपको डेटेल नॉटिफिकेशन भी मिल जाएगा, नहीं इसके बाद हम देखेंगे, लास्ट डेट तो तो 30 जून 2024 तक आप फॉर्म यहां पर फिलब कर सकते हैं, इसके बाद इंट्रेंस एक्जाम का यहां पर डेट देखते हैं, तो अभी कोई ओफिशल डेट नहीं आई है इंट्रेंस एक्जाम के लिए, जैसे ही कोई डेट आत के दूसरे सब्ता में आपका इंट्रेंस एक्जाम हो सकता है, चलिए अब देखते हैं, प्रोग्राम डिवरेशन कूर्स कितने साल का है, तो semester wise आपका कूर्स रहने बाला है, 6 या 8 semester आपके यहां पर रहेंगे, 6 semester रहेंगे वेचलर डिग्री के लिए अगर आप बैचलर ड 2020 के अंजरगत यहां पर अगर आप एड़िशन लेते हैं तो आपको यहां पर आठ सेमेश्टर चार साल का कोर्स आप करेगा eligibility criteria देखेंगे तो आपको 12th pass out होना चाहिए और आपके पास यहां पर admission interest exam के तुरू होने वाला है मतलब आपको यहां पर इंटरेंस exam देना होगा उसी के बाद आपको यहां पर admission मिल पाएगा आप चले देख लेते हैं एज criteria क्या है तो 31 जोलाई 2024 तक आपके maximum 22 years x होना चाहिए और यहां पर SC और ST category candidate की डे 27 age criteria रखा गया है admission the department of physical education will conduct interest test for admission interest exam के दुरू ही आपको यहां पर edition मिलेगा number of seats देख लेते हैं तो total 40 seats से यहां पर आप आप देखेंगे note भी दिया हुआ है कि university has the right to vary the seats for BPS program तो फ्रेंट्स इसका अगर आपको डिटल notification चाहिए तो आप टेलिग्राम ग्रूप को जोइन कर लिजिए लिंक आपको description box में मिला जाएगा Instagram पर भी आप हमको follow कर सकते हैं जिसका लिंक भी description box में मिला डला हुआ है तो आपको इस course related और कोई doubt रहता है तो आप comment श्रस्तन के माद्यम से हमसे पूछ सकते हैं आज के लिए नहीं